प्रश्वाइब नमस्कार मैं सुरज कुमार और आप देख रहे हैं पल पल कल सिर्सा में पहुंची हिंदुस्तान की सबसे चोटी जेविसी आप कह सकते हैं कि दुनिया की सबसे चोटी जेविसी मचीन है जो की पूरी बड़ी जेविसी जैसा काम करती है आप इसे तंग गलियों में और घर के अंदर कमरे के अंदर भी ले जा सकते हैं सबसे बड़ी बात है कि आप बड़ी जेविसी मचीन के मुकाबले में ये उससे ज़्यादा काम करती है कारण इसका है और खर्चा खर्चा सबसे बड़ी बात ये है कि खर्चा बिल्कुल ही कम है यानि 200 रुपे में एक घंटा तक ये चल सकती है जहां आपको बड़ी जेविशी में 1800 रुपे प्रति घंटे के इसाफ से खर्चा लगाना पड़ता है वहीं ये 200 रुपे प्रति घंटे के इसाफ से काम कर सकती है तेल का खर्चा बिल्कुल ही कम है आपको अगर मकान बनाना है किसी ठेकदार को मकान की सुरुआत करनी है तो नीम खोदने के लिए इसका इस्तमाल किया जा सकता है किसान भाईयों के लिए तो ये बहुत ही लाबदायक है क्योंकि अगर आपको खाल बनाना है और दूसरा अगर आपको पाइपलाइन खींच करके लेकर आनी है कहीं दूर से पाइपलाइन अगर बिचानी है लेकर के आनी है पानी के लिए तो ये बहुत ही लाबदायक है इससे पड़े लेके युवा जो है वो अपना रोजगार चला सकते हैं और काफी इसका स्कॉप है इसे और इसे आउस्ट्रेलिया से इंपॉर्ट किया गया है और इसे इंडिया के अंदर लाया गया है ये पहली बार और एक मातर इसकी ओफिस जो है चेने में है और ये पूरे इंडिया के अंदर इसको लेकर के जा रहे हैं आयूस इंटरप्राइजेज के द्वारा इसे यहां इंडिया के अंदर लाया गया है जैपर में भी इनोंने अपना कारियले बनाया है और सिरसा के अंदर काल इनोंने लेकर के आ और डेमो बनाया और यहां दिखाया गया था बहुत ही बड़या से और अच्छे से बॉक करते हुए इसको दिखाया गया था कुछ वहां जमिदार भी कटा हुए बहुत सारे लोग थे जो देखने के लिए भीड के रूप में उमड़ पड़े थे और बहुत सारी ऐसी कार्या प्रनाली इसकी जो है वो दिखाई गई थी लोगों को इसे केरी करना आसान है इस्टॉल करना आसान है बिल्कुल ही और इसे किसी भी छोटी गाड़ी में टाटा मैजिक में टाटा इसके अंदर इसको ले जाया जा सकता है और इंडिया के अंदर इसका कोई रोड टैक्स भ सकती है और इसके अंदर हैमर भी लगा हुआ है जिससे आप लेंटर भी तोड़ सकते हैं मजबूत से मजबूत फरस को भी ये उखाड सकती है बहुत ही कम वेट है बहुत ही थोड़ी एi के अंदर ये carry हो जाती है और जो है powerful है ज्यादा सम्भाल की भी इसको आवश्चता नहीं होती चारो तरफ rotate हो सकती है चारो तरफ इसको घुमाया जा सकता है एक और एक स्थान पर ही खड़े रहके कि ये बहुत ज्यादा काम कर सकती है अलग-लग करके बिल नगाने के लिए जगे मनाई जा सकते है और इसमे लिए लेता अरश जय पूइन कर दिन आ लग्र जाएगा और कर निख शकता तो जहां है यह तो यार आप से नीचे तक छेदा करेगा बिना कोई कस्ट के इसके अलग-अलग अटच्मिंट्स पड़े हैं हाँ यहाँ पर यह एक पत्थर तोड़ेगा छेदा करेगा और आपका लेवलिंग भी करने के लिए काम में आएगा इसका ट्रॉली आता है उस पर चड़ा कि अपने घर के अंदर भी लेके जा सकते हो आपका कोई मार्बल या कोई फर्ट पे डैमेज यू नहीं होगा एक ठीक हाली आपका है यह इंचन जैन जो है जपान का है यह इंडिया में अभी इसकी सर्विस सुरूjem होईं members करते हैं तो पुरा सर्वेस है, विट पाइपिंग, एंजिनेरिंग टीम पुरा हमारा है, इसका ऑइल और हमारा खुद का हम देंगे है, इंपोर्ट तो सर्वेस का तो कोई तेंशन ही नहीं है, हाली जैपूर से भर्याना 5-6 गंटा जो टाइम लगता है, उतना देर लगेगा, बस अ और हमार कोई गौर्डर्णोन का टैक्स भी निये, जो गौर्डर्मेंट का टैक्स है, वो एक्डम कोई रोड टैक्स है, इसके उपर ख़ोटें पर आप कही भी वेज जा सकते हो, और जटनी की है, अभी तक इंडिया में किसी मशीन की से, अकम सष्ता हो ठिकाओ, तोड़ be नमस्कार, मेरे कंपनी का नाम आयूश मत्मोवस है, जो की चन्नाई में बेस्ट है, अपने इंडिया के चोथाक, मेट्रोपॉलिटिन सिटी, और हम लोग 2003 से काम में लगे हुए हैं, अर्पोविंग मेशीन के स्पेर पार्ट्स, मशीन और तरह तरह के सामान इंपोर्ट करते अब लास्ट यर हमने नमबर में ये आजुनिक मेशीने अस्टेलिया से इंपोर्ट की है, जो की छोटी है, एक टन कपासिटी की है, डेट टन कपासिटी की है, आगे दो टन की भी आएंगी और तीन तन की भी आएंगी, ये मेशीने बहुत वाइबल है, सस्ती भी हैं, और म सबस trip प्रफब के सबस्क्राइब कर श़िए इसे खेती के लिए कोंशाराइन के लिए टाल नोख जा लेक्ति के लिए वेदें अन्य निजर है's हिस्काइब कर्सक्ति है वहां है हिस्का घ्यॅका जहां तक इसकी कीमत की सवाल है, बहुत ही सस्ती है, आपको इस दाम पे मशीने इंडिया में मिली बहुत मुश्किल है आज के दिन, तो हमने इस सब सोचते नजर रखते हुए किसानों के सहुलियत के लिए और ठेकेदारों में सहुलियत के लिए और इंस्ट्रक्शन वार्श पूरे इंडिया की एजन्सी है, हम जगा जगा ऑल इंडिया बिस्ट्रक्शन में कैंपेंग डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं, जो कि ये सब तरफ लोगों को समझ में आएं और उनके काम हाँ, थैंकि, मस्ते, बड़ी मशीन की खीमत 9 लाग रुप्या है, और बड़ी की सवदा इसके लिए बहुत सवर्यत तरफ मिल सकता है, बड़ी मशीने नहीं जा सकती है, होई हैं चोटी आदूनिक मशीने जाके हर तरह का काम लग जगा सकता है, सेव छटे ठेके दारों को बहुत सवर्यत मिल सकता है, खिसानों के यहां पे गहुं के बोरे लोड करने का काम, इस तरह की अटाइश्मेंट्स रख सकते हैं, तो हर तरह का प्रांग रख सकते हैं.